हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी दोस्त? उम्मीद करते हैं कि आप सभी दोस्त बिल्कुल स्वस्थ और ठीक होंगे। आप सभी दोस्त देख रहे हैं must VVI question super twenty question geography subsidiary का वीवीआई, यह है Set 2, ठीक है। इससे पहले Set 1 अपलोड हो गया है, नहीं देखे हैं तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आप सभी दोस्तों ज़्यादा बात न करते हुए सीधे वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और आप सभी दोस्तों को मोस्ट VVI Question आपको बताते हैं जो एग्जाम में चांस है कि बहुत ज़्यादा लड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू कर दे, तब तक आज से वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कर रहा है, भूगोल का पिता किसे कहा जाता है? तो भूगोल का पिता हिकेटियस को कहा जाता है। भूगोल का पिता किसे कहा जाता है? हिकेटियस को कहा जाता है भूगोल का पिता, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन कर रहा है, भारत में चाय के बागान में कितने श्रमिक कार्यरत है? तो कितने श्रमिक कार्य करते हैं भारत के चाय के बागान में? तो साढ़े बारह लाख, बारह पॉइंट फाइव लाख काम करते हैं, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है, भारत के किस राज्य में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो किस राज्य में गेहूं का उत्पादन होता है? उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा पूरे भारत में गेहूं का उत्पादन एक नंबर पर उत्तर प्रदेश का नाम आता है, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन का, चार नंबर क्वेश्चन कर रहा है, आर्थिक भूगोल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? आर्थिक भूगोल का पर्यायवाची शब्द क्या कहते हैं? तो इसे भू अर्थशास्त्र कहते हैं। क्या कहते हैं? भू अर्थशास्त्र कहते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन कर रहा है, विश्व में सूती कपड़े का सबसे अधिक उत्पादन आज किस देश में हो रहा है? तो आज किस देश में हो रहा है? तो चीन में हो रहा है। कहाँ? चीन में। चलिए छः नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, चीन में सूती वस्त्र उद्योग की पहली मिल कब खुली? कब खुली? 1890 ईस्वी में खुली है। कब खुली है? 1890 ईस्वी में खुली है। सात नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, लंकाशायर क्षेत्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है। किस वस्त्र के लिए? सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है। आठ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, पीटर्सबर्ग किस देश का प्रसिद्ध औद्योगिक केंद्र है? तो किस देश का औद्योगिक केंद्र है? संयुक्त राज्य अमेरिका का। किसका? संयुक्त राज्य अमेरिका का औद्योगिक केंद्र है पीटर्सबर्ग, ठीक है। नौ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे, सबसे बड़ा लोहा इस्पात कौन है? तो सबसे बड़ा लोहा इस्पात कौन है? पीटर्सबर्ग है। कौन है? पीटर्सबर्ग है। दस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, रूढ़ किस उद्योग का प्रधान क्षेत्र है? तो रूढ़ लोहा इस्पात का उद्योग का प्रधान क्षेत्र है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखने से पहले आप सभी दोस्तों को ब्रेकिंग न्यूज़ मैं बता दूं कि पाँच या छः तारीख को, जी हाँ दोस्तों, पाँच या छः तारीख को जिस भी दोस्त का एग्ज़ाम है, जी हाँ दोस्तों, पाँच और छः तारीख को जिस भी दोस्त का एग्ज़ाम है तो आपका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है, ठीक है। पाँच या छः तारीख को जिसका भी एग्ज़ाम है उसका एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है।
भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी ने ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है। तो उसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा। आपको मैं बता दूं कि पाँच या छः तारीख को जिस भी भाई का एग्ज़ाम था उसका एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया अगले आदेश तक। अभी तिथि जारी नहीं किया गया है, नहीं तो मैं बताता कब एग्ज़ाम है आपका, पाँच या छः को जो जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, ठीक है। तो चलिए आगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। और आप सब दोस्तों को इसमें मैं बता दूं टोटल थर्टी क्वेश्चन बताऊंगा, सुपर थर्टी, ट्वेंटी नहीं, सुपर थर्टी क्वेश्चन इस वीडियो में आप सभी दोस्त देखेंगे तीस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, काला प्रदेश कहाँ स्थित है? तो काला प्रदेश यूनाइटेड किंगडम में स्थित है। कहाँ स्थित है? यूनाइटेड किंगडम में स्थित है। बारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, भारत का सबसे बड़ा, जी हाँ दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा लोहा इस्पात कौन है? तो बोकारो है। कौन है? बोकारो है। राइट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, चाय उत्पादन के लिए दैनिक तापमान कितनी चाहिए? कितने चाहिए? बीस से तीस डिग्री सेल्सियस चाहिए चाय के उत्पादन के लिए। चौदह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? चाय का, कपास का। तो कपास का सबसे बड़ा उत्पादन कोई देश करता है तो वह है चीन। कौन है? चीन। राइट आंसर चीन हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखने से पहले आप सभी दोस्तों अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो यार वीडियो को लाइक कर दे, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर कर ही जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और आप सब दोस्त कमेंट कर ज़रूर बताइएगा नेक्स्ट पार्ट चाहिए, और चाहिए तो जी हाँ कहिएगा चाहिए सर। अगर आप सब दोस्तों को कौन कौन सब्जेक्ट का चाहिए मोस्ट VVI Question, तो आप सब दोस्तों अपना सब्जेक्ट का नाम लिखकर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यह चैनल आप सभी दोस्तों का ही चैनल है, तो इस जिसके आप जो कहेंगे उसी के अनुसार हमारा वीडियो चलेगा, ठीक है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कपास की खेती के लिए कौन सी ऋतु उपयुक्त होती है? तो ग्रीष्मकालीन ऋतु उपयुक्त होती है, ठीक है। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। भारतीय कपास किस किस्म की होती है? तो छोटे रेशे की होती है। किस रेशे की होती है? छोटे रेशे की होती है भारतीय कपास, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। गन्ना का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो भारत है। कौन है? भारत है। अठारह नंबर क्वेश्चन कर है, कपास का सर्वप्रमुख आयातक देश कौन है? कपास का सबसे ज़्यादा जो आयातक करता है जापान है, ठीक है। कौन? जापान। उन्नीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। गन्ना उत्पादन के लिए कौन सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो गन्ना उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा कोई प्रसिद्ध है तो वो है जावा। कौन है? जावा है। राइट आंसर। इसमें मैं आपको बता दूं टोटल थर्टी क्वेश्चन आप सभी दोस्त इस वीडियो में देखने वाले हैं। कितने? थर्टी, तीस क्वेश्चन इस वीडियो में आप सभी दोस्त देखने वाले हैं। अगर आप सब दोस्त कमेंट करेंगे तो मैं फोर्टी का भी बनाऊंगा, नहीं तो आप सब दोस्त कमेंट करेंगे तो मैं ट्वेंटी का भी बनाऊंगा। जैसे आप सब दोस्त कमेंट करेंगे उसके अनुसार यह वीडियो चलेगा, क्योंकि यह चैनल आप सभी दोस्तों का ही चैनल है।
जैसे आप सब दोस्त कमेंट करेंगे उसके अनुसार वीडियो बनेगा और कौन से सब्जेक्ट पर आपको सबसे पहले वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिखिएगा, ठीक है? कि क्योंकि मुझे मालूम चले कि कौन से सब्जेक्ट का सबसे ज़्यादा ज़रूरत है तो मैं उस सब्जेक्ट पर आपको वीडियो बनाकर उपलब्ध कराऊँ, ठीक है? चलिए आगे देखते हैं, इसमें तीस क्वेश्चन बताने वाले हैं तो बीस नंबर क्वेश्चन को पहले देख लेते हैं। दक्षिण कोरिया का कौन सा देश कपास का महत्वपूर्ण उत्पादक है? तो कौन है? ब्राज़ील है। कौन है? ब्राज़ील। दक्षिण अमेरिका का कौन सा देश कपास का महत्वपूर्ण उत्पादक है? तो ब्राज़ील। अमेरिका का दक्षिणी ब्राज़ील हो जाएगा राइट आंसर बीस का। इक्कीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, गेहूं की विस्तृत खेती कहाँ होती है? तो गेहूं का सबसे ज़्यादा विस्तृत खेती कहाँ होती है? पश्चिमी यूरोप में होती है। कहाँ होती है? पश्चिमी यूरोप में होती है। राइट आंसर पश्चिमी यूरोप होगा। बाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, धान की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो चिकनी मिट्टी उपयुक्त होती है। कौन सी मिट्टी? चिकनी मिट्टी उपयुक्त होती है धान की खेती के लिए सबसे ज़्यादा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, धान के सीढ़ीनुमा खेत कहाँ मिलते हैं? तो धान के सीढ़ीनुमा खेत पूर्वी भारत के पहाड़ी इलाकों में मिलते हैं। पूर्वी भारत, जी हाँ दोस्तों, पूर्वी भारत के पहाड़ी इलाकों पर धान के सीढ़ीनुमा खेती मिलती है। सीढ़ी सीढ़ी टाइप पर आपको जो आप सीढ़ी देखे होंगे वही सीढ़ी के अनुसार खेत उसको बनाया जाता है, पानी नहीं रुकता है, ठीक है। इसलिए पूर्वी भारत के पहाड़ी इलाकों पर धान के सीढ़ीनुमा खेती की जाती है, ठीक है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, कौन सा देश चावल का सर्वप्रमुख उत्पादक है? तो कौन है? चीन है। चीन में सबसे ज़्यादा लोग चावल का उपयोग करते हैं, उत्पादन करते हैं, ठीक है। चीन राइट आंसर चीन हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, गेहूं के प्रारंभिक विकास के लिए कितने तापमान की आवश्यकता होती है? तो कितने तापमान की आवश्यकता होती है? दस डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता होती है। कितने डिग्री की? दस डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता होती है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, कौन सा शहर चावल के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए विख्यात है? तो रायगुन है, रंगून, ठीक है। रंगून शहर है जो चावल के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए सबसे ज़्यादा विख्यात है, ठीक है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, संसार में सिंचाई का सर्वाधिक उपयोग किस फसल की खेती में होता है? तो किस फसल की खेती में सबसे ज़्यादा सिंचाई होता है? तो वो है गेहूं। कौन है? गेहूं। गेहूं में सबसे अधिक सिंचाई का उपयोग होता है। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, बसंतकालीन गेहूं की खेती कहाँ की जाती है? रूस और कनाडा में की जाती है। कहाँ की जाती है? रूस और कनाडा में की जाती है बसंतकालीन गेहूं की खेती। उनतीस नंबर जो कि आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, इसमें सुपर थर्टी क्वेश्चन दिख रहे हैं, ठीक है। यह है आप सभी दोस्तों को Geography Subsidiary, Geography Subsidiary और हिंदी सब्सिडरी का चल रहा है। और आप सब दोस्त कमेंट करेंगे तो अदर सब्जेक्ट पर भी वीडियो लाएंगे, ठीक है।
चलिए आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन कह रहा है, धान के उगने, बढ़ने और पकने में कितने समय लगता है? तो टोटल चार से पाँच महीना में कंप्लीट हो जाता है धान। जब से होता है तब से लेकर जब तक काटा जाता है तब तक, उगने से लेकर पकने तक चार से पाँच माह का समय लगता है, ठीक है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं और इस पार्ट को यहीं पे अंत करेंगे। और कौन सा सब्जेक्ट का आपको वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। चलिए आप सब दोस्तों के सामने ये रहा तीस नंबर क्वेश्चन जो Must VVI Question है। सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में क्या नाम दिया गया है? तो क्या नाम दिया गया है? कोलहम खोज दिया गया है। नाम क्या दिया गया है? कोलखोज दिया गया है। राइट आंसर कोलखोज होगा जो दिया गया है, ठीक है। एक से लेकर तीस तक कंप्लीट कर लिए हैं। चलिए मिलते हैं किसी और नए सब्जेक्ट के साथ वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।